Hello Dosto, welcome to shantanu sir online classes. तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने जा रहे हैं बीएससी में ऑनर्स के तौर पर आप किस सब्जेक्ट को रखें। अगर आप आईएससी पास स्टूडेंट हैं और बीएससी करना चाहते हैं और आपको ऑनर्स चुनने में परेशानी हो रहा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास है। इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों मैं इस वीडियो के अंदर बात करने जा रहा हूं कि किस ऑनर्स को करने से आपको एक बेहतरीन Career Opportunity और साथ ही साथ एक बेहतर जॉब मिल सकता है। तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए हुए लास्ट तक जरूर देखिए, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Let's begin. तो दोस्तों अगर फिजिक्स के बारे में बात करें तो फिजिक्स को अगर आप अपना एज ऑनर्स रखते हैं Graduation के अंदर, तो आफ्टर जो है फिजिक्स ऑनर्स करने के बाद आपके पास कौन-कौन सी Career Opportunity आएंगी, तो इस सब के बारे में हम बात कर लेते हैं। देखिए वैसे तो सबसे पहले क्या है कि आप किसी भी सब्जेक्ट में अगर आप अच्छे से इस सब्जेक्ट को समझ लेते हैं और जान लेते हैं तो आपको टीचिंग का जॉब तो कहीं भी मिल सकता है, लेकिन अगर आपको टीचिंग के अलावा अगर और भी कई सारे कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिसमें आप जाना चाहते हैं या उसमें आपको इंटरेस्ट है तो उसको भी आप कर सकते हैं। तो आइए वन बाय वन जान लेते हैं कि आफ्टर फिजिक्स जो है वो बीएससी करने के बाद आपके पास कौन-कौन से Career Opportunity होते हैं। तो देखिए हमारे जो सबसे पहले नंबर पर है वो है लैब टेक्नीशियन। आप लैब टेक्नीशियन के तौर पे भी आप जो है आफ्टर Graduation अगर फिजिक्स ऑनर्स से करते हैं तो आप काम कर सकते हैं। इसका जो है वैकेंसी निकलता है और आप किसी भी कंपनी में जो है लैब टेक्नीशियन के तौर पर काम कर सकते हैं। हमारे दूसरे नंबर पे है आप साइंटिस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप D R D O, BARC, ISRO, I G C R इसका फॉर्म भरेंगे तो आप वहाँ में जो है रिसर्च के भी के काम को भी आप कर सकते हैं। अगर आप बात करें तीसरे अपॉर्चुनिटी के बारे में तो आप टेक्निकल असिस्टेंट के तौर पे भी आप काम कर सकते हैं अगर आपका बैकग्राउंड फिजिक्स रहेगा। अगर वहीं चौथे की बात कर लें तो वहाँ है एक्सीलरेटर ऑपरेटर। एक्सीलरेटर ऑपरेटर मतलब किसी भी मशीन को कैसे ऑपरेट किया जाता है, एक्सीलरेटर मशीन सबको कैसे ऑपरेट करते हैं, तो आप उसको भी जो है सो एज अ कैरियर आप उसको भी चुन सकते हैं। अगर हम पाँचवें की बात करें तो रेडियोलॉजिस्ट असिस्टेंट के तौर पे भी आप फिजिक्स ऑनर्स के स्टूडेंट हैं, अगर आप बीएससी कर चुके हैं तो आप जो है इस जॉब को कर सकते हैं। अगर दोस्तों वही बात कर ले केमिस्ट्री ऑनर्स के बारे में तो आइए देखते हैं केमिस्ट्री ऑनर्स करने के बाद आपके पास कौन-कौन सी Career Opportunity होते हैं। तो देखिए सबसे पहले नंबर पे आपका केमिस्ट है, आप केमिस्ट का भी जॉब कर सकते हैं आफ्टर जो है Graduation अगर आपका केमिस्ट्री ऑनर्स है तो। अगर हम वही बात कर ले दूसरे नंबर पे तो आप फार्मेसी असिस्टेंट के रूप में भी आप जो है सो जॉब कर सकते हैं। फार्मेसी आप जानते हैं जहाँ पे ड्रग्स रिलेटेड काम होता है, दवाइयों से रिलेटेड काम होता है। अगर वहीं बात कर लें तीसरे नंबर पे तो आप लैब असिस्टेंट के तौर पे भी आप काम कर सकते हैं। अगर दोस्तों वहाँ चौथे नंबर पर बात करें तो फॉरेंसिक लैब्स में आप जानते हैं जहाँ पे भी क्राइम होता है और क्राइम के जगहों पे जहाँ पे जो है सो खून या फिर किसी तरीके का इन्वेस्टिगेशन करना होता है तो वो फॉरेंसिक लैब में जाके जो है सो उसको देखा जाता है, उसको परखा जाता है कि क्राइम कैसा है, किसने किया है और किन चीज़ों का इस्तेमाल हुआ है, तो वो फॉरेंसिक लैब में जाके पता चलता है। अगर वहीं पाँचवें नंबर पे बात कर लें तो क्लिनिकल लैब्स के बारे में क्लिनिकल लैब्स के अंदर भी आपको जॉब हो सकता है, जॉब मिल सकता है, आप क्लिनिकल लैब्स में भी काम कर सकते हैं। तो अगर आप मोटे तौर पे समझें तो आप समझ सकते हैं कि केमिकल इंडस्ट्री के अंदर जो है सबसे ज़्यादा जो है वो केमिस्ट्री का इस्तेमाल होता है, चाहे वो सीमेंट फैक्ट्री हो, चाहे वो फर्टिलाइज़र प्लांट हो, चाहे वो केमिकल प्लांट्स हो, चाहे कॉस्मेटिक एंड परफ्यूम इंडस्ट्री हो, या फिर जो है बायोकेमिस्ट हो, कुछ भी हो, टॉक्सी टॉक्सिकोलॉजिस्ट हो, तो किसी भी तरीके के केमिकल इंडस्ट्री में अगर आपने जो है अपना बीएससी ग्रेजुएशन जो अगर केमिस्ट्री ऑनर्स से किया है तो आपको आपके इस ऑनर्स का जो है केमिस्ट्री का जो केमिकल इंडस्ट्री और इंडस्ट्रियल एरिया में आपको जो है सो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगा। तो आपके पास केमिस्ट्री ऑनर्स करने के बाद बहुत सारे अपॉर्चुनिटी आपको मिलेंगी। तो वहीं बात कर लें बायोलॉजी के बारे में, तो देखिए बायोलॉजी अगर आप जो है अपना ग्रेजुएशन बीएससी अगर बायोलॉजी ऑनर्स से करते हैं तो आप देख लें कि आपके पास आफ्टर बायोलॉजी ऑनर्स करने के बाद आपके पास कौन कौन सी कैरियर अपॉर्चुनिटी है। तो आइए स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। तो अगर हम अपने पहले नंबर पर देखें बायोलॉजी ऑनर्स में, तो देखिए हमारे पास सबसे पहले करियर अपॉर्चुनिटी के तौर पर आता है मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट का, जो आप जानते हैं कि किसी भी, चाहे वो इंसान हो, जानवर हो या किसी भी तरीके का वायरस हो, नए नए तरह के वायरस आते रहते हैं, उसका डीएनए और आरएनए का पता लगाना जो है वो मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट के अंदर आता है। और मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट जो हैं वो इन सब सारी चीज़ों के बारे में पता लगाते हैं। तो देखिए बहुत सारे और भी कैरियर अपॉर्चुनिटी हैं जो बायोलॉजी के अंदर आते हैं। तो हम इसको वन बाय वन जो है सो हम थोड़ा सा इसको बताते हुए, इसका इंट्रो भी बताते हुए चलेंगे। देखिए उसके बाद आता है हमारा इकोलॉजिस्ट। देखिए इकोलॉजिस्ट क्या होता है कि हमारे जो, हमारा जो इकोसिस्टम है, हमारा जो पर्यावरण है, उसमें बहुत सारे वनस्पति पेड़ पौधे हैं, उन सब सारी चीज़ों का संरक्षण प्रदान करना, उसकी देखभाल करना इकोलॉजिस्ट का काम होता है। और नए नए वनस्पतियों का खोज निकालना भी इकोलॉजिस्ट का काम होता है। अगर वहीं बात कर ले हम अपने तीसरे नंबर पर, तो वो है बोटानिस्ट। बोटानिस्ट मतलब होता है आपका कि वनस्पति विज्ञान। तो देखते हैं बहुत सारे जो आजकल फार्मिंग हो रही है या फिर बहुत तरीके की जो चीज़ें हैं, जैसे कि सब्जी उत्पादन करना या बहुत तरीके के अलग-अलग चीज़ें होते हैं जो बोटानिस्ट के अंदर आता है। तो कैसे उन सब चीज़ों को आप ध्यान रखें, उनको कैसे सड़ने से बचाएं, उसको कैसे जो है सो एक हेल्दी पेड़ पौधे का निर्माण करें, तो वो बोटानिस्ट के अंदर आता है। अगर हम वहीं चौथे नंबर पर बात कर लें तो एग्रीकल्चर कंसल्टेंट का आता है, जो कि आप किस तरीके से खेती बाड़ी करें, खेती के सारे लोग जो हैं वो हर तरीके से जो है एग्रीकल्चर में उनको बताते हैं कि आप किस तरीके से आप अपने खेती का पैदावार बनाएं, किस तरीके की खेती आपको करनी चाहिए। तो एग्रीकल्चर कंसल्टेंट का जो है ये जॉब होता है। आप इसको जो है आफ्टर ग्रेजुएशन अगर आपका बायोलॉजी ऑनर्स है तो आप इस जॉब को कर सकते हैं, इसको अपना एज अ करियर अपॉर्चुनिटी आप इसको कर सकते हैं। अगर वहीं पे बात करें हमारे पाँच में, तो बीएससी के बाद भी बहुत सारे आप पैरामेडिकल कोर्स कर सकते हैं। आजकल आप देख रहे हैं कि किस तरीके से लोग जो हैं सो डॉक्टर, डॉक्टर की इतनी ज़्यादा जो है मांग बढ़ती जा रहे हैं, चाहे वो इंसानों के डॉक्टर हो चाहे वो जानवर के डॉक्टर हो, बहुत ही ज़्यादा मांग है। तो आप जो है आफ्टर ग्रेजुएशन अगर आपने बायोलॉजी से किया है उसके साथ आप कुछ पैरामेडिकल कोर्स कर लें तो आप जो है एक अच्छा खासा आप जो है सो आप जॉब कर सकते हैं, कमा सकते हैं और जो है सो ग्रोथ कर सकते हैं। तो बहुत सारे करियर अपॉर्चुनिटी बायोलॉजी के अंदर भी आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों वहीं आखिर में अगर हम बात करें मैथमेटिक ऑनर्स के बारे में, अगर आप Graduation मैथमेटिक्स से करते हैं तो आफ्टर आफ्टर Graduation आपके पास कौन कौन से Career Opportunity रहते हैं, आइए इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो दोस्तों मैं पहले ही आपको बता दूं कि अगर आप मैथमेटिक ऑनर्स करते हैं, अगर आफ्टर आप बीएससी बात करें, अगर मैथमेटिक ऑनर्स का कोई बच्चा है तो उनके पास बहुत ही सेलेक्टेड ऑप्शन होते हैं, जिसमें कि इसमें जो मुझे अच्छा लगता है, जैसे कि आप टीचिंग कर सकते हैं, आप जो है नेट क्वालिफाई करें, नेट गेट क्वालिफाई करें तो आप जो है असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पे जो है आप किसी भी कॉलेज में या किसी भी जो यूनिवर्सिटी के अंदर लेक्चरार प्रोफेसर के तौर पे जो है उसको ज्वाइन कर सकते हैं, आप टीचिंग कर सकते हैं। टीचिंग इसमें एक जो है सो अलग लेवल का जॉब है और जो है आप अपना इंस्टीट्यूशन भी कहीं खोल सकते हैं, बच्चों को मैथमेटिक्स सिखा सकते हैं। अगर वहीं दूसरे नंबर पर बात करें तो वो अकाउंटिंग सर्विस आता है, जैसे कि आप किसी भी कंपनी में जो है, चाहे वो किसी भी इंडस्ट्री के कंपनी में आप अकाउंटिंग सर्विस का काम कर सकते हैं या गवर्नमेंट जॉब उसके अंदर भी आप अकाउंटिंग सर्विस का काम कर सकते हैं। अगर वहीं तीसरे नंबर पर बात करें तो ऑपरेशनल रिसर्च, यानी कि किसी भी तरीके का रिसर्च होता है, जैसे कि आप बात कर लें डीआरडीओ के अंदर, या बात कर लें इसरो के अंदर, या आप कर लें भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर या आईजीसीएआर, तो आप देख सकते हैं कि ये जितनी भी संस्थाएं इसके अंदर ऑपरेशनल रिसर्च होता है उसकी कैलकुलेशन की जाती है कि ये जो है सो हर रिसर्च के अंदर एक कैलकुलेशन होता है, तो जहाँ मैथमेटिशियनों की ज़रूरत पड़ती है तो उसके अंदर भी आप DRDO, Bhabha atomic research centre और जो है सो इसरो के अंदर जो है आप इसको Graduation लेवल जो है फॉर्म भर सकते हैं, उसके अंदर भी आप जो है रिसर्च का काम कर सकते हैं। और वहीं अगर आप चाहें तो आप गवर्नमेंट जॉब प्रिपरेशन भी कर सकते हैं, गवर्नमेंट जॉब वैकेंसी को भी भर सकते हैं। वैसे तो किसी भी स्ट्रीम के बच्चे, चाहे वो फिजिक्स से हो, केमिस्ट्री से हो, बायोलॉजी से हो, मैथमेटिक्स से हो, कोई भी बच्चे इस फॉर्म को भर सकते हैं, प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो आप आफ्टर बीएससी जो है वो गवर्नमेंट जॉब का प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। आफ्टर Graduation मैंने गवर्नमेंट जॉब Career Opportunity के बारे में, गवर्नमेंट जॉब के बारे में एक अलग से सेपरेट वीडियो बनाया है, तो उस वीडियो को आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे दिया है, उसको आप जाके देख सकते हैं। और I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for watching this video.